नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस समय हम खड़े हुए हैं मानक नगर स्टेशन के ऊपर और जैसा आप सब जानते हैं, मानक नगर से लेकर के ऐशबाग की दिशा में दोहरीकरण का कार्य चल रहा है। डबलिंग होनी है इस सेक्शन की, क्योंकि सिंगल लाइन होने के कारण अभी वर्तमान समय में अगर ट्रेन्स लखनऊ जंक्शन या फिर ऐशबाग जंक्शन से आती हैं ब्लॉक हट ए होते हुए, तो उसके लिए क्रॉस के लिए यहाँ पर जो दूसरी तरफ से ट्रेन्स आ रही हैं कानपुर की दिशा से, उनको मानक नगर स्टेशन पर खड़ा रहना पड़ता है, इंतज़ार करना पड़ता है। और इसी इंतज़ार को समाप्त करने के लिए, ख़त्म करने के लिए यहाँ पर एन ई आर जो है ऐशबाग जंक्शन से मानक नगर स्टेशन तक दोहरीकरण का कार्य करवा रही है। काफ़ी समय से ये कार्य चल रहा है, जैसा आप सब जानते हैं, क्योंकि ब्लॉक हट ए के आगे एक बॉक्स वहाँ पर लगाया जाना था, जो कि हमारा उत्तर रेलवे का ट्रैक है बरेली सेक्शन, उसके नीचे वहाँ पर बॉक्स को खिसकाया जाना था। बॉक्स अब लग चुका है, आर पार हो गया है, वहाँ पर भी कार्य चल रहा है। वहाँ पर क्या कुछ हो रहा है वीडियो में हम आपको आगे दिखाएंगे। शुरुआत करेंगे मानक नगर की दिशा से। और यदि आपको मेरा काम पसंद आता है, यहाँ पर मैं प्रोजेक्ट रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ, इसी तरह का कंटेंट आपको देखने को मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप पहली बार आ रहे हैं, बेल आइकन में ऑल को दबा दीजिए। तो काम अगर आपको अच्छा लगता है तो हमको सपोर्ट करने के लिए चैनल को ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, ताकि आपकी सपोर्ट से इसी प्रकार के वीडियोस आपके लिए निरंतर मैं लाता रहूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं मानक नगर की दिशा से। यहाँ पर मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं ट्रैक, यही ब्लॉक हट ए होते हुए ऐशबाग और फिर लखनऊ जंक्शन की दिशा में जाता है। तो इसी दिशा से शुरुआत करेंगे आज के वीडियो की।
तो सामने यहाँ पर ये जो ट्रैक्स आप देख रहे हैं, ये ट्रैक यहाँ पर बाएं हाथ पर स्टॉपर लगा हुआ है। इसी ट्रैक को दोहरीकरण में, डबलिंग में आगे ब्लॉक हट ए की दिशा में और वहाँ से फिर आगे ऐशबाग की दिशा में किया जाना है डबलिंग के अंतर्गत। दाहिने हाथ का जो ट्रैक है उस पर से भी रेलगाड़ियां जा रही हैं ब्लॉक हट ए होते हुए आगे लखनऊ जंक्शन और ऐशबाग की दिशा में। यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे का जो हाल है, बहुत पहले मैंने यहाँ से जब वीडियो किया था तब भी यही हाल था। स्टॉपर अभी भी लगा हुआ है, जबकि अब एक हफ्ते से अधिक का समय हो गया है बॉक्स को आर पार हुए। तो कम से कम अब मानक नगर की दिशा से यहाँ पर रेलबेड के ऊपर जो बैलस्ट है उसको बिछाने का काम शुरू कर देना चाहिए था। इस दिशा से जो स्लीपर्स यहाँ पर रखे हुए हैं इनको मार्किंग लगा करके कम से कम बिछाने का काम अब शुरू कर देना चाहिए था, क्योंकि ये जो प्रोजेक्ट है चार किलोमीटर लगभग रेलखंड है और पहले ही काफ़ी डिले हो चुका है बॉक्स के चक्कर में। अब चूंकि बॉक्स आर पार हो गया है तो यहाँ पर अब कार्य तेज़ किए जाने चाहिए। सामने इधर हमारे दिशा हो जाएगी ऐशबाग की, ब्लॉक हट ए की। ये आरडीएसओ का जो हमारा पुल है उसके ऊपर से, ऊपरगामी सेतु, उसके ऊपर से आपको नज़ारा हम नीचे दिखा रहे हैं। ट्रैक आप देख सकते हैं, सबसे right hand side double track Charbagh वाला है मानक नगर से उत्तर रेलवे का। और नीचे की दिशा में यहाँ पर जो एक ट्रैक अभी आपको सिंगल लाइन दिख रही है, इसी से रेलगाड़ियों का संचालन किया जाता है। बाएँ हाथ पर यहाँ पर देखिए रिटेनिंग वॉल काफ़ी ऊँची बनी हुई है, सुरक्षा दीवार। साइड में यहाँ पर भी चौड़ी नाली बनाई जा रही है, जिसके बाद दाएँ हाथ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से रेल बेड तैयार किया जा रहा है। यहाँ पर भी मशीन लगी हुई है, ट्रैक्टर ट्रॉली की सहायता से सामान जो है कंक्रीट स्लीपर्स उनको आगे ले जाया जा रहा है। साइट पर अभी हम आपको आगे दिखाएँगे, वहाँ पर रखे हुए हैं, लेकिन अभी उनको बिछाना शुरू नहीं किया गया है। और यहाँ पर आप देखिए पैदल पुल के ऊपर से जो दृश्य है दूसरे तरफ का, इधर हमारे मानक नगर की दिशा है, राइट हैंड साइड पर आरडीएसओ है पूरी कॉलोनी, और आरडीएसओ का जो हमारा ऑफिस है वो सब यहीं पर है, आरडीएसओ का स्टेडियम है अंदर। और सामने आप देख सकते हैं यहाँ पर लेवल की जा रही है, मिट्टी जो है उसको बराबर किया जा रहा है ताकि जो रेल बेड है उसको यहाँ पर तैयार किया जा सके, क्योंकि जो ट्रैक है उसका अलाइनमेंट दोनों ही तरफ आएगा। वर्तमान ट्रैक के राइट हैंड साइड पर भी ट्रैक आएगा, जब आप मानक नगर पहुँचने वाले होंगे तो राइट साइड पर है, और कुछ ट्रैक यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड पर आएगा। अगर आप ब्लॉकहट ए के आगे चलेंगे तो बाएँ हाथ पर वर्तमान ट्रैक के नया ट्रैक डाला जाएगा। तो जो नया ट्रैक पड़ता है वो कहीं पर राइट कहीं पर लेफ्ट, जिस प्रकार से भी स्पेस मिलती है उसी हिसाब से ट्रैक को बिछाया जाता है। मशीनें बराबर चल रही हैं, आना जाना लगा हुआ है। लेबर आप देख सकते हैं इक्का दुक्का दिख रही है, अभी अधिक लेबर यहाँ पर नज़र नहीं आ रही है, जबकि अब कार्यों में तेज़ी आनी चाहिए क्योंकि बॉक्स आर पार हो गया है। तो कम से कम रेल बेड जो है उसको अब तक इस दिशा में यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं थी, तो इस कार्य को पहले कर लिया जाना चाहिए था कि कम से कम रेल बेड मानक नगर से लेकर के जो हमारा बॉक्स है जहाँ तक, तो कम से कम इतना रेल बेड और इस पर कंक्रीट स्लीपर्स को बिछाए जाने का काम मुझे लगता है पहले ही कर लिया जाता तो समय की बचत होती। अब हम लोग पहुँच गए हैं ब्लॉक हट ए के आगे, जहाँ पर हमारा बॉक्स रखा गया है। ये मुरादाबाद वाले ट्रैक्स हैं, बरेली सेक्शन, और सामने की दिशा में जो ट्रेन आप देख रहे हैं वो वीरांगना लक्ष्मीबाई झांसी से लखनऊ आने वाली एक्सप्रेस स्पेशल जो आजकल चल रही है सवारी गाड़ी, जो हर हॉल्ट स्टेशन पे सब जगह रुकते हुए आती है, वो ट्रेन है जो कि मानक नगर की दिशा से धीरे धीरे आ रही है, चारबाग जा रही है, लखनऊ चारबाग।
और यहाँ पर ये जो हमारा बरेली सेक्शन है उत्तर रेलवे का, तो यहाँ पर आपको याद होगा ब्लॉक लेकर के यहाँ पर तीनों ट्रैक्स के नीचे नए पुल यहाँ पर गर्डर ब्रिज रखे गए हैं, लोहे के पुल, जिसके नीचे फिर मिट्टी की खुदाई करके जैक की सहायता से, हाइड्रोलिक जैक की सहायता से जो यहाँ पर बॉक्स तैयार किए गए थे, तीन बॉक्स बनाने पड़े। पहले पूर्व में दो बॉक्स बने हुए थे, उसके बाद एक बॉक्स और बनाया गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस दिशा में ब्लॉक हट ए हो जाएगी, ऐशबाग की दिशा है। और पीछे राइट साइड आपको ढेर सारी मिट्टी दिख रही होगी, तो मिट्टी अब यहाँ पहुँचाई जाएगी, मिट्टी को लेवल किया जाएगा, रेल बेड बनाने का कार्य शुरू होगा। अभी ऊपर की दिशा से जो हमारी मशीन है, मशीनरी, वो भी इसी मिट्टी के ज़रिए उतारी जाती है, स्लोप जैसा बना हुआ है। और आगे की दिशा में आप देख सकते हैं जो बॉक्स है वो अब इन तीनों ट्रैक्स के नीचे से आर पार हो गया है। इधर मानक नगर की दिशा हो जाएगी, जहाँ पर सुरक्षा दीवार बनी हुई है, नीचे कंक्रीट के जो स्लीपर्स हैं रखे हुए हैं। इधर हमारे है मानक नगर की दिशा जो आप देख रहे हैं सामने यहाँ पर, और कंक्रीट स्लीपर्स को लाया जा रहा है ताकि जल्दी यहाँ पर अब ट्रैक बिछाने का काम उसकी शुरुआत हो। इधर भी दीवार जो नीचे की बाउंड्री है ठीक की जाएगी, इसमें भी जाली लगाई जा रही है अभी। इसके ठीक बगल में सिंगल लाइन हमारी जो है वो चालू है। यहाँ पर इस तरह से कंक्रीट के यहाँ पर स्लैब्स आ गए। पीछे यहाँ पर एक चौड़ी नाली दी गई है बारिश के पानी के निकलने के लिए। और यहाँ पर ये जो अपना हमारा बॉक्स था ये आर पार हो गया यहाँ पर, जैसा आप देख सकते हैं पूरा यहाँ पर। इसी के अंदर यहाँ पर ट्रैक बिछाया जाएगा। और ये जो मिट्टी आप देख रहे हैं इसको भी काटना है। यहाँ पर इतनी मिट्टी जो है बाएं हाथ की ये कट जाएगी और यहाँ पर ये जो पूरा रास्ता है फिर ये हमारा रेल बेड तैयार हो जाएगा। पीछे सामने हमारे ऐशबाग की दिशा है, जिस दिशा से ट्रैक लाया जाएगा। बॉक्स आप देख सकते हैं यहाँ पर जो तीन बॉक्स लगाए गए थे आप देख रहे हैं आर पार, काफ़ी बड़ा स्ट्रक्चर है। और यहीं से हमारा ट्रैक निकलेगा जो जाएगा मानक नगर की दिशा में। तो ये जो बॉक्स है ये बहुत लंबे समय से प्रतीक्षा थी, तो ये कार्य हो गया है फिलहाल। यहाँ पर इधर जाली पे भी स्प्रे किया जाएगा कंक्रीट का, और उसके बाद यहाँ पर ट्रैक बिछाने का काम किया जाएगा इस दिशा में। तो ये इस दिशा की ताज़ा स्थिति है अभी यहाँ पर। तो लंच के बाद के समय में आप देख सकते हैं मजदूर वापस अब काम पे लौट रहे हैं। हालांकि बहुत अधिक लेबर अभी नहीं लगी हुई है। बॉक्स तीनों यहाँ पर सेट हो गए हैं ऑलमोस्ट। छुटपुट काम उसका रह गया होगा थोड़ा बहुत अंदर जो होना है जैसा बता रहे थे मुझे। उसके बाद यहाँ पर बॉक्स का काम एज सच कोई बाकी नहीं रह गया है। अब यहाँ पर जो काम है वो ट्रैक बिछाने का होना चाहिए तेज़ी से। और अभी ऐशबाग की दिशा में अगर हम ब्लॉक हट ए से बात करें तो वहाँ पर अभी रेल बेड कहीं पर भी मुझे नज़र नहीं आ रहा है, कहीं पर अभी रेल बेड का कार्य होता नहीं दिख रहा है। तो अभी भी मुझे लग रहा है ये प्रोजेक्ट एन का ये साल पूरा खा जाएगा। कहने को मात्र चार किलोमीटर के जैसा ही है लगभग, और बॉक्स जो सबसे बड़ी बाधा थी वो अब दूर हो गई है, वो लग चुका है। लेकिन उसके बाद भी मुझे लगता है अभी ये पूरा साल चला जाएगा। ये ब्लॉक हट ए आ गई और जैसा सूत्र बता रहे हैं या सुनने में आ रहा है ये भी टूटेगी, इसको भी हटाया जाएगा। तो अब जब आगे कार्य होगा तो ही पता चलेगा। अभी तो जैसी बातें सुनाई पड़ रही हैं उसी आधार पे हम आपको बता रहे हैं कि जैसी इन्फॉर्मेशन मुझे मिल रही है कि ये भी शायद हटाया जाएगा और कुछ हिस्सा थोड़ा सा स्टेडियम का पीछे का जो है वो भी टूटेगा, जहाँ पर रेल बेड बनाया जाएगा फिर ऐशबाग की दिशा में। और कंक्रीट स्लीपर्स यहाँ पर काफ़ी सारे ढेर हैं, कुछ केबल वगैरह आजकल पड़ रही है, टेक्निकल टीम यहाँ पर लगी हुई है।